तो आप तो जानते ही हैं कि गणित का हमारे जीवन में कितना महत्व हैं और गणित हमारे जीवन से कितनी जुड़ी हुई है। अब जब गणित की बात आ ही गई है तो देखें गणित में एक कारिक्रम। बच्चों आज हम सब एक से लेकर के लाग तक की संख्याओं का लिखना और पढ़ना सीखेंगे। ठीक है। लेकिन प्रशन आज मैंने पूछोंगी। आज तुम सब एक दूसरे से प्रशन पूछोंगे। ठीक है बच्चों। जी दीदी। आच्छा। नलिन पहला प्रशन तुम पूछो। दीदी पहले मैं कागस पर एक संख्या तु लिख लूँ। ठीक है। नलिन ने संख्या लिखी है चार पांच नौ साथ। इससे कौन पढ़के बताएगा। दीदी मैं बताओ। यह संख्या है 4597। बिल्कूल थी। यह संख्या है 4597। अच्छा अब मैंने तो पता दिया अब तुम मेरी द्वारा पूछी गई संख्या को लिख कर दिखाओ। पूछो। यह संख्या है 1025। तुशार ने संख्या पूछी है 1025। यह देखिया जीदी। बिल्कूल सही। नलिन ने लिखा है ऐसे 1025। बिल्कूल सही लिखा तुमने नले देखो। यह है इकाई, यह है दाहाई, सैकडा, और हजार। तुशार में संख्या पूछी थी 1025। हमने क्या किया, एक हजार का एक लिख दिया 1000 के उपर। और शूने जो है वो हमने कहा लिख दिया सैकड़े के उपर। चुकि सैकडा तो बोला ही नहीं क्या था। और बाद में हमने लिख दिया 25, तो संख्या क्या हो गई? 1025। क्या बात है कलतना। तुम बड़ी चुपचा बैठी हो, तुमकर प्रशनी पूछागी। दीदी मैं सोच रही थी कि चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी कौन बताएगा दीदी मैं बताओं हां तुशार बताओ तो दीदी यह संख्या होगी एक हजार संख्या होगी एक हजार दीदी पाच अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी पहले हम चार अंकों की छोटी संख्या तो जानले, पांच चनको की संख्या हम बाद ने देखेंगे, टीक है यह देखो, यह संख्या है ए, darO, darCogaCl कितने अंक कितने हैं, A, 2, 3 और चार, यानि चार अंकों की सबसे चोटी संख्या होती है एक हजार अब तुम लोग यह नहीं कूछोंगे कि दीदी यह कैसे पता चलेगा कि यही संख्या सबसे चोटी संख्या होगी जाना चाहोगे न? जाए दीदी इसका तरीका बहुत आसान होता है जहां हम कभी छोटी संख्या जाना चाहते हैं, तो हम क्या करते हैं, उसमें से एक, ऐसे एक इस पर लिख करके, शुन्ने के नीचे एक लिख करके उसको घटा देते हैं, तो हमारा उत्तर आएगा, नौ, नौ, और नौ, कल्पना कितने अंक हुए ये? तीन अंक दीदी, हां, 999 अंक हुए एक, दो और तीन, और यहां कितने अंक थे? चार, एक, दो, तीन और चार, और जैसे ही हमने उसमें से एक अंक घटाया, अंक रह गए तीन, इसका मतलग कि चार अंकों की सबसे छोटी संख्या, एक हजार होती है, दीदी, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, मैं बताऊं, ठीक है, मैं बताती हूँ, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है, 9999, यह देखिए, 9, 9, 9, और 9, दीदी, जरह समझाईए तो, कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, 9999 ही क्यों होती है? अन्य क्यों नहीं? हाँ हम बताते हैं चार अंको के सबसे बड़ी संख्या 9999 ही क्यों होगी? अन्य क्यों नहीं? इसको जानने का भी तरीका बहुत असान है जब कभी हम बड़ी संख्या जाना चाहते हैं तो हम एक को जोड़ देते हैं आप देखिए क्या आएगा नौ और एक हुआ दस 10 का हमने शूर मैं यहा लिख दिया और एक हासी लगाया उपर ठीक अब 9 और एक हुआ 10, फीर हम 10 का शूरि मैं यहां लिखेंगे और एक लिख देंगे 9 के उपर ठीक, अब इसको जोड़ेंगे नौ और एक हुआ, दस, दस का शुने, नीचे लिखा, और एक हांसिल कहा लगाया, नौ के उपर, वेहत बहुर सही, नौ के उपर, अब इनक दोनों का जोड कितना होगा, दस, दस, कलता अब बताओ, कितने अंख हुए, पांच देगी, बिलकुर सही, पांच अंख, ए, दो, दीन, चार, और पांच, और ये कितने अंख थे, ए, दो, तीन, और चार, यानि के अगर हम चार अंखों में एक जोड़ेंगे, ठीक है, चार अंखों की बड़े संख्या में एक जोड़ेंगे, तो हमारे पास योग आ जाएगा 10,000 10,000 और ये कितने अंकों की संख्या बनगी? 5 अंकों की अतहा 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या ग्या हुई? 9999 ठीक है ये है 6 अंक ठीक? अब मैलियं तुम्हें काम करो कोई 5 अंकों की 5 अंक है न? एक दो, तीन, चार, पांच ठीक है? पांच अंको की कोई एक संख्या लिखते तो दिखाओ जी दी ये देखिए दी बहुत सही नलीन ने लिखा है एक पांच नो शूने शूने ठीक है इसे कौन पढ़के बताएगा जी दी मैं बताओ हाँ कल पना बताओ तो पंद्रा हजार नौसो ये हुआ पंद्रा हजार नौसो ठीक है तो शार अब तुम कोई संख्या नहीं पूछ वगे पांच अंको की सोच की बताओ कौन पूछेगा चलो ठीक है हम एक संख्या पूछते हैं संख्या है चार ए दो शूने पांच कितने अंके कलपना पांच इसे पढ़के कौन बताएगा हमने क्या लिखा है दीदी मैं बताओ बताओ दीदी ये अंक है फिल्कुल सही इकटालीस हजार दोसो पांच अब हम आपको एक खास बत बताएगं देखो बच्यों यहाँ पर हम लगाएगे एक कॉमा वो क्यों ये है इकाई ये है दहाई ये है सैकडा ये हुआ हमारा हजार और इस आंके नीचे हम लिख देंगे दस हज़र ठीक जीदी अब बताईए कि पाँच अंकों के सबसे छोटी संक्या कौन सी होती है ठीक है लेकिन हम प्रहले कॉमा लगाना था उको बता दें देखिए इकाई धाई सेकडा के बाद हम लगाते हैं पहला कॉमा ठीक है और इसके बाद हम प्रतेक दो अंकों के बाद एक कॉमा लगाते हैं यह सब कुछ पर्ष्ट है यहाँ भी देखिए हमने क्या किया था इकाई धाई और सेकडा के बाद पहला कॉमा लगाया था इसके बाद हम प्रतेक दो नंबर के बाद एक कॉमा लगाते जाते हैं हाँ नलेम आप क्या प्रशन पूछ रहे थे दीदे की पाच अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है पाच अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है कौन बताएगा अभी हमने आपको बताया था छोटी संख्या कौन कैसे जानते है और बडी संख्या कैसे जानते है दीदी दस हजार ये देखिए किनों ने बुला दस हजार ठीक है ना दीदी अभी हम बताते हैं आके लोग को पताते हैं इकाई धाई सैकड़ा हजार और दस हजार कितने हुए या पांच तो पांच अंकों के सबसे छोटी संख्या दस हजार हुई कल्पना ने बिल्कुल सही बताया अभी हमने समझाया था ना कि कैसे ग्याद करते हैं अब पांच अंकों के बड़ी संख्या कौन बताएगा सबसे बड़ी संख्या बताओ दीदी 999999 बिल्कुल सही नौ नौ ठीक है ठीक कितने अंकों गई है यह अंकों गई है यह अंकों गई है पांच एक दो ती चार और पांच असंख्या है 999999 बिल्कुल सही 999999 इतना सब की समझ में आ गया कि हमारे पांच अंकों की सबसे चोटी संख्या होगी दस हजार और पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या होगी 999999 अब अच्छा हम तुमसे एक और प्रश्न पूछते हैं ठीक है मान दीजे हमारे पांच अंक्या है 999999 ठीक है हम इसमें जोड़ देते हैं एक एक जोड़ा तो हमारा यो कितना आएगा 9 और एक 10 का लगा 0 ने एक लगा हासल 9 और एक 10 का हुआ 0 ने एक लगा हासल 9 और एक 10 का हुआ 0 ने ठीक फिर एक लगा हासल 1 और 9 को जोड़ा कितना आया 10 10 का शून ने यहां लगाया एक लगाया हासल 9 के ऊपर इन दोनों को जोड़ा, एक और नौ को तो कितना आया, दस हमने आपको बताया था हम इसमें कॉमा कैसे लगाते हैं, तीन के बार, और फिर, दो के बार बताया था, अब इसको पढ़ेंगे, तो कितने अंख हैं इसमें, छे हम इसके नीचे एकाई दहाई लिखें, यह देखो, एकाई, यह हुआ दहाई, सेकड़ा, हजार, दस हजार, और लाक यही तो बला था कि हम लाक तर किस अंख्याओं का पढ़ना और लिखना सीखेंगे जी दूदू, तो यह क्या अंख बन गया, एक लाक अंख हुए छे, और संख्या बनी हमारी, एक लाक ठीक है, तो यह तो बताओ बच्चों कि यह एक लाक जो हुआ, हम आपको बताते हैं, अभी हम लाक बताया था कि पांच अंखों की सबसे छोटी संख्या होती है, दस हजार तो फिर से एक बार बताओ दू, मैंने क्या क्या बताया, ठीक, सबसे छोटी संख्या को जानने के लिए हम एक क्या करते हैं, घटा की देखते हैं, और सबसे बड़ी संख्या को जानने के लिए हम एक जोड देते हैं, और हम पहला कॉमा सैकड़े के बाद लगाते हैं, फिर ब